दोस्तो पिछले कुछ समय में देखा गया है कि पैन इंडिया रिलीज होने वाली फिल्मों में बॉक्स आफिस पर बहुत अच्छी कमाई गई है एक और बॉलिवुड की फिल्में जहां सूपर फ्लॉप साबित हो रही है वही दूसरी और पैन इंडिया की फिल्में कमाई के सारे रिकार्ड दोड रही है कोई भी फिल्म बनाने में सबसे ज्यादा मेहनत डिरेक्टर की होती है कई बार तो एक फिल्म बनाने के लिए डिरेक्टर्स कई सालों का वक्त लगा देते है क्योंकि कोई भी डिरेक्टर ये नहीं चाहता कि उसके फिल्म में थोड़ी सी भी कमी रहे और खास्तोर पर जब फिल्म के पैन इंडिया रिलीज होने की बात आती है तो डिरेक्टर की जिबमेदारी और भी ज्यादा पढ़ जाती है पहले तो सिर्फ फिल्मों के लिए ही पैन इंडिया टर्म का शब्द यूज किया जाता था लेकिन आजकल डिरेक्टर्स की पहजान भी पैन इंडिया डिरेक्टर्स के नाम से होने लगी है जो डिरेक्टर्स अपने फिल्मों को एक साथ कई भाशाओं में रिलीज करते हैं उनके लिए पैन इंडिया डिरेक्टर्स टर्म का इस्तिमाल किया जाता है आने वाले कुछ समय में पैन इंडिया डिरेक्टर्स कई शानदार फिल्में बड़े पर रिलीज करने वाले हैं चलिए आपको बताते हैं कि पैन इंडिया डिरेक्टर्स अपनी कौन-कौन से फिल्में जल्द ही रिलीज करने वाले हैं जिन से फिल्ममेकर्स को काफी उम्मीदे हैं नेलसन दिलिपकुमार नेलसन दिलिपकुमार तमिल फिल्म सिनिमा के एक जानेवाने फिल्म निर्देशक है उनकी आखरे फिल्म बीस्ट थी जिसका हिंदी वर्जन रॉक के नाम से रुलीज किया गया फिल्म में विजय, पूजा हेगडे के साथ, सेलवा रागवन, योगी बाबू और वी टीवी गणेश भी मुख्य करदारों में नजर आए। फिल्म ने रीजनल लेंग्विज में तो ठीक ठाक कमाई की थी लेकिन पैन इंडिया में ये फिल्म कुछ खास कमाल नहीं कर पाई। सुकुमार अपनी ग्रेशेट्स फिल्मों के लिए जाने जाते हैं और तेलुकु फिल्म इंडेस्ट्री के सबसे गदावर निर्देशिकों की सूची में शुमार हैं। सुकुमार की अंटिम फिल्म पुष्पा दराइस थी और इस फिल्म ने बॉक्स आफिस पर शानदार कमाई की। ये फिल्म साल 2021 में इंडेन सिनिमा में सबसे अधिक कमाई करने वाली फिल्म बनी। फिल्म पुष्पा में अलू अर्जिन और रश्मिका मंदाना लीड रोल में नजर आये थी। फिल्म की सफलता के बाद सुकुमार ने इसके सीक्वल बनाने का ऐलान किया। फिल्म की दूसरे पार्ट का नाम पुष्पादर रूल होगा। इस फिल्म का बज़ट 400 करोड रुपे बताया जा रहा है। और सितंबर महिने में इसकी शूटिंग शुरू कर दी जाएगी। इससे पहले साल 2018 में सुकुमार ने फिल्म रंग स्थलम बनाई थी जिसमें समान्था रूत प्रभू और राम चरन लीड रूल में थे। क्रिटिक्स का कहना है कि यदि वो फिल्म पैन इंडिया रिलीज होती तो कमाई के कई रिकॉर्ड्स तोड सकती थी। लोकेश कानागराज ने साल 2016 में फिल्म अवील से निर्देशन के खिता में कदेशन के देशन किया। जल्दी वे अपनी नई फिल्म थाला पथी, 66 की शूटिंग शुरू करेंगे। इस साल के अंध तक फिल्म की शूटिंग शुरू की जा सकती है और अगले साल के अंध तक या 2024 की शिरुवात में फिल्म बड़े परदे पर रिलीज की जाएगी इस फिल्म में विजय और समान था रूथ प्रभू लीड रोल में नजर आएंगे फिल्म विक्रम और कैदी की सीक्वल फिल्मों पर भी काम कर रहे हैं फिल्म केजीएफ के दोनों पार्ट ब्लॉकबस्टर हिट होने के बाद प्रशांद नील का नाम इंजन सिनेमा के सबसे कददावर डारेक्टर्स में शिमार हो गया है केजीएफ फस्क की रिलीज के बाद से ही लोग केजीएफ टू का इंदिजार कर रहे थे और इस साल केजीएफ टू जब बड़े पर रिलीज हुई तो प्रशांद ने दर्शकों को निराश होने का मौका नहीं दिया अब जल्द ही प्रशांद अपनी अगली फिल्म सलार लेकर आने वाले है फिल्म सलार का टीजर और ट्रेलर रिलीज कर दिया गया है दर्शकों को फिल्म का ट्रेलर काफी पसंद भी आ रहा है इस फिल्म में प्रभास और शुटी हासन मुख्य भूमिका में नजर आएंगे। में बड़े परदे पर सूपर हिट सावित हुई फिल्म में रजनी कांथ के साथ ऐश्वर एराई लीड रोल में नज़र आई थी फिलाल ऐसे शंकर अपनी अपकमिंग फिल्म RC-15 पर काम कर रहे हैं ये रामचरण के करियर की पंदरवी फिल्म होगी जिसमें वे लीड रोल में नज़र आएंगे साओ्थ फिल्म इंडेस्ट्री में रामचरण की अच्छी खासी फैन फॉल्लोइंग है राम चरण के साथ बॉलिवुड एक्ट्रेस की आरादवाने को फिल्म में कास्ट किया गया है बताया जा रहा है कि फिल्म में राम चरण दोहरी भूमिका में नजर आएंगे 180 करोड के बजट में बनने वाली ये फिल्म एक पॉलिटिकल अक्शन ड्रामा फिल्म होगी एसेस राजा मॉली अपने फिल्मों पर काफी मेहनत करते हैं उनके फिल्मों के शूटिंग लोकेशन्स, वी एफेक्स, सेट्स, सब कुछ दमदार होते हैं वे अब तक तीन बैक-टु-बैक ब्लॉकबस्टर फिल्में दे चुके हैं जल्द ही राजा मॉली एक बहुती बड़े बजट की फिल्म लेकर आने वाले है जिसमें महेश बाबू लीड रोल में नज़र आएंगे फिल्म का बजट साथ सो करोड रुबे बताया जा रहा है और ये फिल्म साल 2025 तक सिनेमा घरों में दस्तक देदेगी इस फिल्म के प्रोड्यूसर केल नारायन होंगे इस प्रोजेक का नाम फिल्हाल SSMB29 बताया जा रहा है ये फिल्म का ओफिशल नेम होगा या इसमें बदलाव किया जाएगा इस बारे में कोई जानकारी सामने नहीं आए खबरों की माने तो ये एक्शन, एडवेंचर और सस्पेंस से भरपूर फिल्म होगी जो इंटिन सिनिमा की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म साबित हो सकती है तो दोस्तों ये है पैन इंडिया डिरेक्टर्स की कुछ अपकमिंग फिल्में जो आने वाले समय में बॉक्स आफिस पर धमाल मचा रही है इसके लावा फिल्म टाइगा नागेश्वार राओ और आधिपूरुष जैसे फिल्मों से भी अच्छी खासी कमाई की उम्मीद लगाई जा रही है एक समय जो पहचान अनुरा कश्य प्रकाश जहार आज कुमार हिरानी या शाउपड़ा और संजे लीला भनसाली की हुआ करती थी वही पहचान आज साउथ फिल्म इंडेस्ट्री के डिरेक्टर्स की बन गई है और यहां तक पहुँचने के लिए साउथ फिल्म इंडेस्ट्री के डिरेक्टर्स ने काफी ज्यादा मेहनद भी की है तो आपको कौन से पैन इंडेस्टर की कौन से फिल्म अभी तक पसंद आई और हमारे दुआरा बताए गई सभी अपकमिंग फिल्मों में से आप कौन से फिल्म का बेसपरीज इंदिजार कर रहे हैं कॉमेंट्स में जरू बताए आज के लिए तना ही धन्यवाद